महाराष्ट्र के चंद्रपुर में एक गर्भवती महिला की दर्दनाक मौत का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि महिला दोपहिया वाहन से अपने चार साल के बच्चे के साथ बामनी राजोरा मार्ग पर स्थित वर्धा नदी पर बने पुल से जा रही थी। उसी दौरान महिला अपने बच्चे के साथ पुल से 30 फीट नीचे गिर गई। इस हादसे में महिला की दर्दनाक मौत हो गई, लेकिन बच्चे की जान बच गई। घटना की जानकारी मिलते ही सर्च ऑपरेशन चलाया गया, लेकिन दोनों नहीं मिले। आज सुबह दोबारा सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया, तब नदी के किनारे पुल के नीचे महिला के शव के पास बच्चा जख्मी हालत में रोते हुए मिला। करीब आठ घंटे पूरी रात यह बच्चा अपनी मां की शव के पास ही बैठा रहा। पुल से जिस जगह पर महिला और यह बच्चा गिरा, उस जगह से चंद ही कदम दूरी पर नदी का गहरा पानी भी था। बुधवार की शाम सात बजे आदित्य प्लाजा बामनी में रहने वाली महिला सुषमा पवन काकड़े अपने चार साल के बच्चे को चॉकलेट दिलाने को कहकर घर से दो पहिया मोपेड से निकली थी। बामनी से राजोरा जाते समय दोपहिया का संतुलन बिगड़ने से वर्धा नदी में पुलिया से 30 फीट नीचे गिरने से गर्भवती महिला की मौत हुई है, लेकिन चार साल के बच्चे की जान बच गई। बच्चा रात भर अपनी मां की लाश से लिपटकर रोता बिलखता रहा। आज सुबह चार बजे परिजनों को पुलिया के नीचे से बच्चे के रोने की आवाज आई। नीचे जाने पर देखा कि सुषमा की मौत हो चुकी थी और चार वर्षीय बच्चे को भी मामूली चोट लगी थी। बच्चे को लेकर बल्लारपुर के ग्रामीण अस्पताल में इलाज करवाया गया। पुलिस को सूचित करने पर पुलिस ने महिला के शव को दवाखाने में पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने सुषमा काकड़े को मृत घोषित किया। बताया जा रहा है कि यह महिला तीन महीने की गर्भवती थी। महिला का पति पवन काकड़े बैंक में कर्मचारी है। सुषमा बच्चे को चॉकलेट दिलाने और बामनी गांव में देवी के दर्शन करने जा रही है, ऐसा बताकर घर से निकली। काफी देर होने पर भी महिला और बच्चा घर नहीं लौटे तो परिवार वालों को चिंता होने लगी। परिवार वालों ने उसे ढूंढना शुरू किया, लेकिन उसकी कोई खबर नहीं लगी। महिला के पति ने उसके ईमेल के जरिए महिला की मोबाइल का लोकेशन पता किया। लोकेशन बामनी राजोरा मार्ग पर वर्धा नदी के पास बता रहा था। परिवार वालों ने वर्धा नदी के आसपास का पूरा इलाका छान मारा, लेकिन कुछ पता नहीं चला। बल्लारपुर के थानेदार उमेश पाटिल ने बताया कि परिवार वालों ने रात को करीब एक बजे पुलिस थाने में महिला और बच्चे की गुमशुदा की रिपोर्ट दर्ज कराई थी और परिवार वालों ने बताया कि उसके मोबाइल का लोकेशन बामनी राजोरा मार्ग पर वर्धा नदी पर दिखा रहा है। सुबह करीब चार बजे परिवार वालों के साथ पुलिस ने सर्च ऑपरेशन शुरू किया तो पुल के नीचे बच्चों के रोने की आवाज सुनाई दी। करीब जाकर देखने पर महिला मृत अवस्था में पड़ी थी और बच्चा महिला के शव के पास रो रहा था। बच्चे को मामूली चोटें आई थी, उसे तुरंत सरकारी अस्पताल में इलाज के लिए भेज दिया गया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर महिला के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक महिला की गर्दन की हड्डी टूटी हुई है और हाथ में भी फ्रैक्चर हुआ है। गौर करने वाली बात यह है कि बच्चे के लिए चॉकलेट लेने गई महिला अपने घर से करीब पाँच किलोमीटर दूर नदी के पास क्यों गई? पुलिस सभी एंगल से इस घटना की जांच कर रही है। फिलहाल पुलिस ने एक्सीडेंट का मामला दर्ज किया है।
अ, कल एक सुषमा काकड़े करके है, उनके जो मिस्टर है पंजाब नेशनल बैंक में नौकरी पे है। कल वो सात बजे करीब घर में आए और बच्चा बोला उनको कि चॉकलेट आइसक्रीम होना, तो वो बोले कि मम्मी के साथ चले जा। तो जो सुषमा काकड़े जी थे वो बच्चे को लेके आइसक्रीम और चॉकलेट लेने गए बाहर। तो एक डेढ़ घंटे तक घर में नहीं आई तो वो नीचे देखने गए तो नीचे उनको मोपेड नहीं देखी। तो उनको लगा कि वो कहीं देवी के पास गई होंगी, जो दुर्गा देवी है उनके पास, दुर्गा देवी के पास। तो वहाँ भी नहीं मिली तो उन्होंने उनके दोस्त थे, छोटा चालू किया उन्होंने। फिर वो उसके बाद उसको पिताजी को फ़ोन किया उसमें, उनके पिताजी भी साढ़े ग्यारह बजे आ गए और वो भी उनको ढूंढना शुरू कर दिया। तो रात भर वो मिली नहीं। फिर बारह एक बजे पुलिस स्टेशन में आए, उन्होंने मिसिंग कंप्लेंट दिया हमारे पास, हमारे लोग और वो भी देखे। तो उनके पति ने वो जो उसका मेल आईडी था, मेल आईडी से उसको ट्रेस किया, उनका लोकेशन आया था जो राजूरा का अपना पुल है बामनी के बामनी होते जाने वाला, वहाँ भी लोकेशन आए तो वहाँ ढूंढे तो चार बजे वो और उसका बच्चा पुल के नीचे जो अपना पुल है राजूरा नदी का, वहाँ गिर के देखा। तो फिर पुलिस को कॉल किया, पुलिस गए, हम लोग गए और वहाँ बच्चा बच्चे को निकाले, बच्चे को तो मार नहीं, लेकिन लेडी ये डेथ हो चुकी थी और उनको लाए अभी वो उसका पीएम हो गया। पीएम होने के बाद पता चला कि उनका जो ये था गर्दन था, गर्दन को मारा था, दोनों हाथ फ्रैक्चर थे। बराबर बेटा भी वहीं था रात भर, वो उसकी मम्मी के पास। इसमें एक्सीडेंटल डेथ अपन ने दर्ज ये किया है, इन्वेस्टिगेशन अभी जारी है।
बल्लारपुर से BCN news के लिए सुनील ताइडे की स्पेशल रिपोर्ट।